अब एक राजस पंच मध्यमार्गीय कौन है? भगवान की कथा तो निमित्त हो गई, थोड़ा हंस लो हंसा लो, थोड़ा खेलो कूदो, थोड़ा किस्सा कहानी। हमारे दादाजी कहते हैं डोकरिया पुराण, कुछ सुना दो, चार घंटा तो निपट ही जाएगा। जो जीव के मन को संसार के विहार व्यवहार में रमाने वाली चर्चा है, वो राजस प्रकार के पंचों के भाव की चर्चा है। इससे भक्ति का कोई लेना देना नहीं। मेरे परमात्मा ने, भोले बाबा ने, ऋषिवर याज्ञवल्क्य जी ने एक एक बात सबने कही। भुसुंडी बाबा तो कहते हैं, मेरे भगवान के स्मरण के बिना जीव तर ही नहीं सकता। तरह न बिन सेवे मम राम नमामि नमामि नमामि।
स्वामी नमामि नमामि
बिना मेरे स्वामी के स्मरण के जीव तर नहीं सकता। भोले बाबा मां से क्या कहते हैं? उमा कहूं मैं अनुभव अपना, सतहरि
भज
जगत सब। हे भगवती, मैं निज अनुभव कहता हूं, मेरा अनुभव है। भुसुंडी बाबा निज अनुभव मैं, यहां अब लिखा, कह मुख गेसा बिनु हरि भजन मिटहि कले। बिना भगवान के भजन के जीव का कलेश समाप्त नहीं होता, त्रास ताप मिटता नहीं। भगवान का भजन मनुष्य के जीवन के लिए सुगंध जैसा है। आप जरा दर्शन करिए, मनुष्य का जीवन मिला। मेरे प्रभु उत्तरकांड में कहते हैं, बड़े भाग मानुष तन पावा सुर दुर्लभ।
पावा सर ग्रंथ
संसार में भगवान की भक्ति संसार की सामग्री प्राप्त करने का साधन नहीं है। उसके लिए तो देवताओं का पूजन ही पर्याप्त है। भगवत प्राप्ति भगवान के Bhajan के लिए, भगवान का Bhajan भगवत प्राप्ति के लिए ये सहज साधन और सहज व्यवहार है। जगत में जो आपको चाहिए, स्वास्थ्य अनुकूल रखना है सूर्य भगवान की उपासना करिए, दमा से मुक्ति प्राप्त करना है अश्विनी कुमारों की उपासना करिए, अर्थ चाहिए श्री जी की उपासना, लक्ष्मी उपासना करिए, कष्ट कटाना है तो भोले बाबा की उपासना करिए, विद्या वारिधि बुद्धि
विधाता
गणपति भगवान की उपासना करिए। देखिए ये सूक्ष्म बात है। सरस्वती जी बुद्धि दे देंगी, गणेश भगवान बुद्धि दे देंगे, परंतु जब वाणी क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है इसका विवेक चाहिए तो मां सरस्वती से प्राप्त हो सकती, गणपति भगवान से नहीं। गणपति भगवान के पास बुद्धि है, उसमें वो पी एच डी है। कैसे बोलना, क्या बोलना, याज्ञवल्क्य जी महाराज भरद्वाज जी के प्रति ये कहे हैं, शारद दारू नारी सम स्वामी, शारद दारू नारी सम स्वामी, राम सूत्र धर अंतर्यामी, राम सूत्र। कठपुतली के तंतु को पकड़ने वाले, नचाने वाले, जय पर कृपा करहि जनु जानी, जय पर कृपा
करहि जनु जानी,
कभी वो रयजीर नचावहि बानी, कभी न चावहि बानी, कवि बोर अजेर, न चावहि बानी, कवि बोर अजेर, न चावहि। सरस्वती मैया काठ की कठपुतली, सारद दारु नारी सम। दारु माने काष्ठ, लकड़ी, नारी तो स्त्री, अर्थात काठ की स्त्री हैं। भगवान श्री रघुनाथ जी सूत्रधार हैं, सूत्र को पकड़ने वाले हैं। जिसके अंदर भक्ति का स्फुरण हो जाता है, जेहि पर उनकी कृपा हो जाती है, उसके हृदय में कवित्व स्फुरित होने लगता है। याज्ञवल्क्य जी महाराज कहते हैं।